ईशा मालवीय का भी आ गया सबके सामने असली चेहरा, फूट फूट कर रोने लगे चिंटू। सात फेरे लेने का वादा किया था, अभिषेक को पागल कहा था। बिग बॉस सत्रह से बाहर निकलते ही चिंटू को मिला धोखा। ब्रेकअप की खबर मिलते ही अभिषेक ने दिया बहुत बड़ा बयान, अब खींच रहे हैं सभी फैंस का ध्यान। जी हां, जो मुनव्वर फारूकी के ऊपर आरोप लगा रही थी, आयशा खान का साथ देकर सुर्खियां बटोर रही थी, जो मुनव्वर को धोखेबाज कह रही थी, जो अभिषेक को बुरा भला कह रही थी, मुनव्वर को टू टाइमिंग फोर टाइमिंग करने वाला बताया, वही ईशा मालवीय का असली चेहरा सामने आ गया है। पहले अभिषेक के ऊपर सैकड़ों आरोप लगाए, उसे प्रताड़ित किया, निकम्मा लड़का कहा, पागल तक कह डाला, पूरी दुनिया के सामने अभिषेक की इज्जत को तार तार कर दिया और चिंटू के साथ रंगरलियां मना रही। अब इस ईशा मालवीय ने चिंटू को भी बीच रास्ते पर छोड़ दिया। बिग बॉस खत्म होने के बाद अभिषेक कुमार बॉलीवुड के सुपरस्टार बने और चिंटू का करियर खराब हो गया। लोग कह रहे हैं कि यही वजह है कि ईशा मालवीय चिंटू को छोड़कर चलती बनी। सलमान खान का रियलिटी शो बिग बॉस सत्रह खत्म हो चुका है, लेकिन शो के कंटेस्टेंट लगातार चर्चा का विषय बने हुए हैं। बिग बॉस सत्रह फेम अभिषेक कुमार ने शो में अपने सफर के दौरान खूब सुर्खियां बटोरी। अभिषेक ने गुरुवार रात अपनी इंस्टाग्राम स्टोरीज पर एक गुप्त नोट साझा किया। अभिषेक ने बिना किसी का नाम लिए कहा कि वो अब भी उससे प्यार करते हैं। उनकी इस स्टोरी को देखने के बाद फैंस का कहना है कि उन्होंने ये नोट उनकी पूर्व प्रेमिका ईशा मालविया के लिए लिखा है। अभिषेक कुमार ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल पर एक स्टोरी पोस्ट कर लिखा, मैं तुझे उतना ही चाहता हूं अभी भी, तुझे खोना नहीं चाहता कभी भी, पर अब जब मैं तुझे नहीं चाहिए मेरी आवाज रह रही है दबी सी। हालांकि अभिनेता ने इस पोस्ट में किसी का नाम नहीं लिया है। उनका ये पोस्ट देखने के बाद हर कोई हैरान रह गया है। लोगों का कहना है कि अभिषेक ने ये गुप्त नोट बिग बॉस सत्रह की कंटेस्टेंट और अपनी पूर्व प्रेमिका ईशा मालविया के लिए लिखा है। ईशा मालविया और अभिषेक कुमार की मुलाकात उड़ारिया के सेट पर हुई थी। इसके बाद दोनों कुछ समय तक एक दूसरे को डेट करते रहे, लेकिन बाद में दोनों का ब्रेकअप हो गया। अभिषेक के बाद ईशा फिलहाल समर्थ जुरेल को डेट कर रही हैं। बिग बॉस सत्रह में अभिषेक और ईशा दोनों के बीच खूब लड़ाई झगड़े देखने को मिले थे। दोनों के झगड़े खूब लाइमलाइट में रहे थे। ईशान ने शो में अभिषेक पर कई आरोप लगाए थे। बाद में अभिषेक ने ईशा के आरोपों पर खुलकर बात की थी। ईशा ने अभिषेक पर आरोप लगाया था कि जब वो उड़ारिया का हिस्सा थे तो उन्होंने अभिनेत्री को थप्पड़ जड़ा था। अभिषेक को वुमेन बीटर टैग भी दिया गया था। इस पर चुप्पी तोड़ते हुए अभिषेक ने कहा था कि जो था वो बहुत गलत था, वो गलत हो गया। कभी-कभी स्थिति ऐसी हो जाती है कि आप आपा खो बैठते हैं और वही चीज हुई। हालांकि ताली दोनों हाथ से बजती है और मैं उसका बहुत प्रायश्चित कर रहा हूं। अभिषेक ने कहा था, मैंने बिग बॉस में साढ़े तीन महीने बिताए हैं, तो अब अगर माफी नहीं मिलेगी तो बहुत बुरा होगा मेरे साथ। माफी मिल जाए और वो टैग हट जाए, मैं एक अच्छे नोट पर आगे बढ़ना चाहता हूँ। वहीं उनके वर्क फ्रंट की बात करें तो अभिषेक कुमार हाल ही में मन्नारा चोपड़ा के साथ अपने पहले गाने सांवरे में दिखाई दिए, जो 12 फरवरी को रिलीज किया गया है। वहीं बताया जा रहा है कि उन्हें खतरों के खिलाड़ी की आगामी सीजन में भाग लेने के लिए ऑफर।